Hello friend, welcome to my channel Choti Si Rasoi. आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ बिहार की एक ट्रेडिशनल थाली की Recipe, जो कि अदरा के टाइम पे हर घर में एक न एक बार बनता ही है, जो कि अभी चल रहा है। और उसके अंदर बनता है खीर, सब्जी और दाल वाली पूड़ी, जो कि फ्राई करके बनाया जाता है। उसके साथ आम चटनी ये सब खाया जाता है। तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, इसमें एक नहीं कई सारी परफेक्ट Recipe है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे चावल पहले ले लिया खीर बनाने के लिए। तो मुट्ठी से मैंने तीन चम्मच लिया है, चम्मच से मैंने सात से आठ चम्मच लिया है। और अगर आप वजन में देखिएगा तो साठ से सत्तर ग्राम के आसपास चावल है। ये गांव से हमारा चावल आया हुआ था जिसको धो के लिया है। और डेढ़ लीटर मैंने दूध लिया है। तो डेढ़ लीटर की क्वांटिटी के हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ, क्योंकि लोगों को पता नहीं चलता है कि चावल कितनी डालनी है दूध में। तो आ, ये तो हमारा लोकल गांव का चावल है, लेकिन अगर आप कुछ स्पेशल चावल से बनाना चाहते हैं तो गोविंदो भोग करके चावल आता है, जो काफ़ी खुशबूदार छोटे-छोटे होते हैं, उससे बहुत अच्छा बनता है खीर। इसके अंदर मैंने थोड़ा सा किशमिश और केसर भी डाल दिया है और इन सबको हम पहले ही डालेंगे जिससे अच्छे से फूल जाए। इसको पकाना कैसे है तो आप चलाते हुए भी साइड के जो रहते हैं ना मावा, वो उसको निकाल के इसमें डालते जाइएगा, जिससे कि ये खीर ना बहुत ही अच्छा बनेगा। जब अच्छे से पक जाएगा उसके बाद ही हम इसमें चीनी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे मिश्री डाला है। तो इतना के लिए 100 से 120 ग्राम चीनी, जो कम मीठा खाते हैं उनके लिए परफेक्ट है। अगर ज़्यादा खाते हो तो 150 ग्राम तक जाती है। इस हिसाब से आपको इसको पकाना है। उसके बाद हम इसमें ड्राई फ्रूट्स का तड़का भी लगा देंगे। आपको पसंद है तो ये चीज़ें ऐड कर सकते हैं, नहीं पसंद है तो स्किप कर सकते हैं। तो हमारा खीर बन के रेडी हो गया, जो कि बहुत अच्छा बनता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है दाल पूड़ी के लिए दाल। तो चना के दाल को मैंने भिगो के रखा था, आप बिना भिगोए भी ले सकते हैं। इसमें दालचीनी, तेज़पत्ता, हल्दी और नमक डालकर साथ में हम थोड़ा सा सरसों का तेल और इसी के साथ में हम हींग भी डालेंगे, क्योंकि ये पचने में थोड़ा हैवी होता है। तो आप इसको ज़रूर से ज़रूर डाल के इसे उबालें, जिससे सारा फ्लेवर ना दाल के अंदर आ जाए। दो तीन सीटी लगाइएगा तो अच्छे से पक जाएगा। उसके बाद आप इसको छान लीजिएगा, क्योंकि एक्स्ट्रा अगर पानी रहता है तो वो निकल जाता है, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। क्योंकि मुझे जल्दी काम करना था इसके लिए मैंने छान लिया है। उसके बाद मैंने सरसों का तेल में थोड़ा सा जीरा, एक मिर्ची, लहसुन, अदरक, क्वांटिटी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूँगी, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। हरी मिर्ची, इन सबको थोड़ा सा भून के और इसके अंदर एक प्याज कट करके डाला है। हमारे यहाँ नॉर्मली बिना प्याज के भी बनता है, लेकिन इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। उसका वीडियो भी मैंने डाला हुआ, आप जाके देख सकते हैं। इसके अंदर मैं कसूरी मेथी डाल दे रही हूँ। तो इन सबको हल्का भून लेंगे, बहुत ज़्यादा लाल करके भूनने की ज़रूरत नहीं है। अब हम नमक डालेंगे तो नमक हम प्याज के अकॉर्डिंग ही डालेंगे, क्योंकि दाल में हम पहले ही डाल चुके हैं।
अब हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे, जिसमें धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, गरम मसाला और जीरा पाउडर है। बेसिक मसाले हैं। पानी जो मैंने यूज़ किया है वो दाल जो था ना उसी का मैंने पानी यूज़ किया है इसमें, जिससे कि मसाला हमारा जले नहीं। एक दो मिनट भुनने के बाद हम इस दाल को भी डाल देंगे। खड़े मसाले आप इस टाइम पे भी निकाल सकते हैं, नहीं तो जब हम स्टफिंग करेंगे उस टाइम पे भी हम साइड कर सकते हैं। इसको अच्छे से हम पका लेंगे। देख रहे हैं अच्छे से एकदम मिक्स हो गया है, घुल गया है ये और अच्छा ठीक हो गया है। उसके बाद निकाल के हम ठंडा कर लेंगे। अब हम इसका आटा लगा लेते हैं। तो गेहूं के आटे में हम अजवाइन लेंगे, इसके अंदर हम थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे। अजवाइन भी हमारे पेट के लिए बहुत अच्छा आता है, साथ में टेस्ट भी बहुत अच्छा देता है इन सब चीज़ों में। उसके बाद हम मिक्स करने के बाद एक नॉर्मल सा डो बना लेंगे, आटा गूँथ लेंगे। बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं गूँथना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं गूँथना है। उसको भी रेस्ट पे थोड़ा देर के लिए छोड़ दिया था, दस पंद्रह मिनट के लिए। उसके बाद आप इसकी स्टफिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको इसके अंदर फिल करना है, जिस तरह से आप आलू के पराठे वगैरह के लिए अंदर डालते हैं ना, भरते हैं, उसी तरीके से। बस इसमें एक हम लोग जो बनाते हैं मतलब इसको बेलते नहीं हैं, क्योंकि इस समय हम तवे पे नहीं बनाते हैं, हम इसे फ्राई करके बनाते हैं। तो सूखा आटा लगाने के बाद आप इस तरह से इसको अच्छे से फैलाइएगा ना, तो सभी जगह पे अंदर जो मसाला है ना सभी जगह पे अच्छे से फैल जाती है। और इस तरह से हाथों से ही हम बना लेते हैं और उसको फ्राई कर लेते हैं। लेकिन आप चाहिए तो इसे चकली या बेलने पे हल्का सा बेल भी सकते हैं, थोड़ा मोटा ही रहता है, ये पतला नहीं बनता है। आप चाहिए तो इसके पराठे भी सेक सकते हैं, बट हमारे यहाँ जो पूड़ी है वो इसी तरीके से कचौड़ी के फॉर्म में बनाया जाता है। मीडियम फ्लेम पर अच्छे से इसको दोनों साइड तक गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लीजिए। उसके बाद हम Aloo gobi ki Sabji बना रहे हैं। इसके साथ आलू परवल ये सब की भी सब्जी जाती है। तो गोभी को हमने पहले बॉईल कर लिया, जिससे कोई गंदगी रहे, कीड़ा रहे, वो साफ़ हो जाए। उसके बाद तेल लिया सरसों का, उसमें हल्दी डाल दिया और इसको हम भून लेंगे। क्योंकि हम अभी तुरंत तुरंत ही पानी का निकाल के हम डाल रहे थे, इसलिए हम इसमें हल्दी डाला जिससे छींटे नहीं पड़ता है। और उसके बाद हमने आलू कट करके बड़े बड़े टुकड़ों में लिया था, इसको भी हम इसी तरीके से लाल करके फ्राई कर लेंगे। तो सभी Recipe मुझे बहुत सिम, सिंपल थी और जल्दी से बनने वाली थी। तो यहाँ पे उसी तेल में मैंने थोड़ा सा जीरा, तेज़पत्ता और लाल मिर्च का तड़का लगाया, साथ में थोड़ा सा हींग डाला और उसके बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे और इसको हम अच्छे से भून लेंगे। मतलब हमने मीडियम फ्लेम पे सभी काम किया है क्योंकि जल्दी जल्दी हो जाता है। साथ में हम नमक डाल देंगे, तो नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। मुझे आइडिया है कि मेरी सब्ज़ी कितनी बन के रेडी होगी तो मैं इसी टाइम पे डाल देती हूँ, आप बाद में भी डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक टमाटर, थोड़ा सा लहसुन और अदरक, तीनों का पेस्ट बना के मैंने इसमें डाला है और थोड़ा सा पानी भी डाल दिया धो के। और उसी के साथ में हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और हमारा मिर्ची पाउडर। तो मिर्ची आपको किस हिसाब से लेनी है वो अपने हिसाब से रखें, क्योंकि साथ में हम इसमें आधा छोटा चम्मच से कम गरम मसाला डाल दिए हैं और इन सबको हम पहले भून लेंगे मसाले को, फिर हम इसमें भुना हुआ गोभी और आलू डाल देंगे। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसी में ढककर पका सकते हैं, लेकिन मेरे पास टाइम बहुत कम बचा था क्योंकि हस्बैंड को जाना था ऑफिस और उन्हीं के लिए मैं सब चीज़ें बना रही थी, सुबह में ही बना रही थी। तो फटाफट मैंने कुकर में ही दो सीटी लगा दिया और अच्छे से गल गई। आप देख रहे हैं सब्ज़ी कितनी अच्छी बन के रेडी हो गई है, तो जल्दी में ये हो गया। उसके बाद हम आम की बहुत अच्छी चटनी बनाते हैं, तो जिसके लिए आम कच्चा ले लिया है, पुदीना ले लिया है, हरी मिर्ची लिया है, एक सूखी लाल मिर्च लिया है, इसी के साथ नॉर्मल नमक, काला नमक और साथ में जीरा पाउडर। इन सब चीज़ों को हम दरदरा पीस लेंगे, ज़्यादा एकदम बारीक करने की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा दरदरा रहेगा तो भी चलेगा। और ये बहुत ही टेस्टी चटनी बनके रेडी हो गई है। तो सभी चीज़ें हमारी रेडी है, खीर, सब्जी, चटनी, हमारी दाल पूड़ी। तो इस अदरा में इन सब चीज़ों को ज़रूर बना के खाएं, आपको बहुत अच्छा लगेगा। बिहार की एक ट्रेडिशनल Recipe है और आम तो इसके साथ में पक्का ही खाया जाता है।